प्रणाम सर जी, बड़ा मजा आता है ना जब आप दूसरे पे टिप्पणी करते हैं और जब आप पे टिप्पणी हो जाता है तो बड़ा जोर का मिर्ची लग जाता है आपको।
वहाँ आके जूता से मारम तोरा बनवाइए।
मुद्दा दो तीन दिन से बहुत काफ़ी तेजी वायरल हो रहा है। उम्मीद आपको याद होगा, एक शिक्षक हैं, आप कहेंगे कि फिर आपने मतलब उनका नाम ले लिया, लेकिन नाम लेने का कारण था कि कई लोग कहे कि जितेंद्र भैया आप कुछ नहीं कह रहे हैं, चूँकि एक एज ए यूट्यूबर होने के नाते यूट्यूबर के साथ मतलब इस तरह, लेकिन हमें किसी से देख, हमें सबसे दोस्ती है, ना ही किसी से हमारे किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, दोस्ती हमारी सबसे है, हम दुश्मन किसी को बनाना भी नहीं चाहते थे। आपको याद होगा यही वो मुखिया हैं, यही वो विपिन सर हैं जो बोले थे कि दिव्यांग होने का फायदा उठा रहा है। अब बताइए साहब कि ये लोग का क्या किस चीज़ का फायदा उठा रहे हैं, बताइए ना। मनीष कश्यप किस चीज़ का फायदा उठा रहा है और ए वन का जो A one Bihar Bihar A one का जो है संपादक है चाहे यूट्यूबर हैं, वो कौन से का फायदा उठा रहे हैं, आप बताइए ना। माना कि मैं दिव्यांग होने का फायदा उठा लिया, मैं बताया ना कि मुझे विपिन सर से कोई दिक्कत नहीं था, विपिन मुखिया से दिक्कत था। यही वो तस्वीर में आपको दिखाई दे रहा होगा, यही मैं video बनाया था। बस video बनाते ही बनाते एक कहते हैं ना कि क्या होता है कि मनीष कश्यप जब मैं आ, बन गया था मुखिया तो video बनाने के लिए इंटरव्यू लेने के लिए परेशान था, गया था। लेकिन इनसे याद करिए, इनसे पूछिएगा कभी कि जितेंद्र तो चार बार पहले गया था आपका video बनाने के लिए, एस के झा के साथ मैं गया था, एक यूट्यूबर था उसके साथ मैं गया था, आपको याद होगा। मुझे तो कोई लोभ नहीं था, मुझे बस ये था कि आपने मुझे सम्मान दिया था, सम्मानित किया था, इसलिए मैं जा रहा था। ऐसा नहीं था कि मैं पंजाब से यूपी से मैं जाता था तो एक लोभ था, लोभ यही था कि आपने मुझे सम्मान दिया था। आप देख लीजिए इस फोटो को, आप याद करिए, गुरु रहमान सर के पास मैं जाता हूं तो क्या होता है कि बहुत बड़ा सम्मान देते हैं हमें विपिन सर। मैं विपिन सर का कभी विरोध न किया था न करूंगा। विपिन सर वाकई एक क्या होता है कि टीचर के नाते, एक शिक्षक के नाते, एक गुरु होने के नाते मैं उनका सम्मान करता हूं और करता रहूंगा। लेकिन बात जब आती है मुखिया की, मैं video नहीं बनाता, लेकिन बिहार के कुछ लोगों ने कहा कि जितेंद्र भैया आप क्यों चुप हैं, ये जिसको कहते हैं उसको जुतियाने की बात करते हैं, जिसको जिस पे टारगेट लेते हैं उसे मारने की बात करते हैं, उसे क्या कर दो कौड़ी का पत्रकार बताते हैं, मतलब तरह तरह का चीज़ें बताते हैं। अभी इन्होंने मनीष का, मुझे मनीष कश्यप या फिर A one Bihar A one का जो भी है उससे बहुत काफ़ी हितैषी नहीं है, लेकिन यही मनीष कश्यप और यही कुछ यूट्यूबर आज नहीं बोल रहे हैं ना, ये लोग गए थे मेरा विरोध में, क्या होता है video बनाने, आज मैं खुलासा कर रहा हूँ कि जब मैं विपिन सर के गांव का विपिन मुखिया, सर नहीं, सर का मैं सम्मान करता हूँ, विपिन मुखिया के मुखिया के गांव पे गया था और उस video को देख लीजिए, उसका दोनों पैर नहीं था, एक हाथ नहीं था, और मैं उसका video बना दिया। video यूँ बना दिया कि क्या अब तक विपिन सर ने इसका क्यों नहीं पेंशन बनवा दिया, विपिन सर ने क्यों नहीं क्या होता है कि इसका आवाज़ दिलवा दिया। तो कह रहे थे विपिन सर कि इससे पहले कि अरे आप बने तो उसको बनाइए ना भाई, मुझे आपके गांव से क्या मतलब है, आपके क्षेत्र से क्या मतलब है। लेकिन मतलब ये था कि आप मुझे सम्मानित किए थे, सम्मान दिए थे, इसलिए। और दूसरा ये कह रहे थे कि हमें खून खौलने लगा जब ये खान सर का विरोध किया था। मैं कहा खान सर का विरोध, एक video उठा के दिखा दीजिए जो खान सर का विरोध किया था। मैं कभी खान सर का विरोध नहीं किया था मित्रों, लेकिन विपिन सर को ना जाने क्यों और हमसे नफरत होने लगी। मैं विपिन सर का आज भी सम्मान करता हूँ। आप किसी को कुछ भी कहिए, लेकिन हमें ये नहीं पता कि मुखिया हो जब से आप बने तुरंत video बनाने लगते हैं। मुखिया मुखिया का यही कर्तव्य होता है कि किसी का कोई वो कब तुरंत video बना के दिखाने लगे, इसलिए आप दिखाने लगते हैं कि हमें आपके फैन फॉलोअर जाता है, और कोई बात नहीं है। आप बिहार ए वन वालों को ले लिए, चाहे मनीष कश्यप को ले लिए, उससे हमसे कोई मतलब, आपका जातिगत मामला हो सकता है, मेरा किसी से कोई जातिगत मामला नहीं है। मामला बस यूं है कि आप किसी को, आप होते कौन है, कहने का मतलब कि आप कौन है जो किसी को video बना के लतियाना शुरू कर देंगे, किसी को video को मार जूता मार जूता कहने लगेंगे, किसी को video बना के क्या होता है कि आएंगे तो थोबड़ा बिगाड़ देंगे, किसी को बबली कहने लगेंगे, किसी को पगली कहने लगेंगे।
सुन लीजिए, अभी तक हम एंटीबायोटिक दे रहे थे मनीष बाबू, एंटीबायोटिक के चला रहे थे पूरे साक्ष्य के साथ, सारी video जाकर खोल।
क्या एक आ, टीचर को शोभा देता है या फिर ऐसे मुखिया को शोभा देता है? आप लोग कमेंट करके बताइए। मैं कभी इनका विरोध नहीं किया था, ना करूंगा, लेकिन हाँ जब भी ये आते हैं सिर्फ मारने की बात करते हैं। अरे मैं पहले ही video में बता चुका हूं कि मैं तो दिव्यांग था, दिव्यांग का फायदा उठाने लगा था। ये लोग तो दिव्यांग नहीं थे, ये किस चीज़ का फायदा उठाने लगे थे कि आपको ठेस पहुंचने लगे था, आप आके video बनाने लगे, एक एक सच्चाई दिखाने लगे। ये तो दिव्यांग नहीं थे, ये तो विकलांग नहीं थे, मैं तो विकलांग होने का फायदा उठा लिया था। मित्रों आज तक एक भी video बनाइए, बता दीजिए, दिखा दीजिए, आप लोग भी समझदार हैं, एक भी जितेंद्र का video बनाइए जहां कि मैंने विकलांग होने का फायदा उठाया है,
और वो छपरी आदमी जो बोलेगा चिल्ला चिल्ला के, माइक लगा देगा कि मुंह में, खाली अपने बोलेगा, खाली अपने बोलेगा, घर वाला के ना बोलने देगा।
मैं किसी के सम्मान को ठेस पहुंचाया हूं। एक भी video दिखा दीजिए उठा के, एक भी।
अब उसमें क्या बा?
अरे मेरा video बनाने का ये तथ्य नहीं था, ये उद्देश्य नहीं था कि मेरा video क्या होता है कि बहुत बड़ा मैं यूट्यूबर बन जाऊंगा।
है मीडिया वाला सवाल। पहले रुकिए, पहले ये बताइए कि बोलना कौन मुद्दा बोलना है राहुल गांधी पर कि बिहार पर कि son of Bihar, son of Bihar नाम रख लिया अपने से, कहने I am Manish Kashyap son of Bihar उपाधि दे दी।
मुझे बड़ा बनने का शौक नहीं है, बस एक शौक था कि मुझे देखकर लोग जीना सीख जाएं, और लाखों लोग जीना सीख गए।
ये व्यक्ति अपने से रख लिया सन ऑफ बिहार।
जहां से लोगों की ज़िंदगी खत्म होती वहां से मैंने ज़िंदगी शुरुआत किया है साहब।
हम सन ऑफ बंगाल
कौन सा गुनाह किया था? और आप जैसे लोगों ने ही एक शक्ति दिया, एक ऊर्जा दिया कि बेटा तुम्हें झुकना नहीं है, रुकना नहीं है। आप जैसे लोग, विपिन जैसे विपिन सर जैसे लोग, गुरु रहमान जैसे लोग, खान जैसे लोग, एस के झा जैसे लोग, सुपर थर्टी के आनंद कुमार जैसे लोग, ये सभी लोग एक अलग मुझे ऊर्जा दिए हैं मित्रों। मैं वो दिन नहीं भूलूंगा, आना कभी भूलता हूँ, लेकिन ना पता क्या खुजली है विपिन मुखिया को, खुजली हो कह लीजिए, एक खुजली हो जाती है कि किसी को जुतियाने लगेंगे, किसी को लतियाने लगेंगे, किसी को दिव्यांग होने का फायदा। अरे मैं दिव्यांग कभी नहीं था, आपकी मूर्खता है। दिव्यांग तो यहाँ से होता है ना, हाथ पैर कटने से कोई विकलांग हो जाता है क्या, दिव्यांग हो जाता है क्या? कभी नहीं होता है। माँ बाप ने मुझे अच्छा पैदा किया था और बाद में घटना दुर्घटना किसी के साथ हो सकती है, लेकिन घटना दुर्घटना होने के बाद मैं अब कभी दिव्यांग, पता कर लीजिएगा मेरे बारे में कि मैं जब भी पढ़ा आप जैसे लोगों के साथ पढ़ा हूँ, सामान्य लोगों के साथ। जब भी कंपटीशन किया हूँ तो आप जैसे लोगों के साथ, सामान्य लोगों के साथ किया हूँ मित्रों, ऐसा नहीं। साइकिल चलाया हूँ तो सामान्य साइकिल चलाया हूँ, कंप्यूटर चलाया हूँ तो सामान्य। बता ना दीजिए कि जहाँ क्या होता है कि मैं मोटिवेट करके, मोटिवेट क्या बात है, मोटिफाई करके मैं उसको चलाया हूँ, कभी नहीं चलाया हूँ। इसलिए कि मेरी माँ ने मुझे पैदा किया था अच्छा, और अच्छा बन के ही रहता हूँ, समझ लीजिए। ठीक है, आप जो करते हैं नहीं करते हैं अलग चीज़ है, लेकिन किसी को जुतियाने का हक आपको नहीं है। कानून से आप लड़िए, आप बहुत बड़े शिक्षक हैं ना, तो एफ I R करवाइए ना, एफ I R करिए कि मेरे साथ ऐसा हो रहा है, मेरे साथ वैसा हो रहा है। कानून बैठा, आप संविधान को मानते हैं ना, संविधान के तहत काम करिए, मेरा बस यही उद्देश्य है। मित्रों, आज video बनाने का बहुत ज़्यादा दिनों बाद मैं इस video को बना रहा हूँ, क्योंकि ये याद दिला दूँ विपिन मुखिया जी को कि आप किसी को जुतियाएंगे, किसी को लतियाएंगे या फिर किसी को कह देंगे कि दिव्यांग का फ़ायदा उठा रहा है, ये तो इनको याद कराइए कि मनीष कश्यप और क्या होता है कि बिहार ए वन के जो पत्रकार हैं वो किसका फ़ायदा उठा रहे हैं। अब जो भी हैं, मुझे राजन मुकुट शायद उनका नाम है, राजन जी किस चीज़ का फ़ायदा उठा रहे हैं आप लोग कमेंट करके बताइए। इन्होंने कहा था, वो video आप लोग को याद होगा, और मेरे जिस तरह से मैंने दिखाया उस video को जाकर देखिएगा कि ये कह रहे थे कि दिव्यांग होने का फ़ायदा उठा रहा था। मित्रों, कहीं ना कहीं ठेस मुझे बहुत पहुंचा कि आज तक कोई कहने वाला नहीं मिला, लेकिन कैसे इनको कह दें, अब कहने में भी शर्म आ रहा है, इसलिए कि ये सर हैं और सर का मैं सम्मान नहीं करना चाहता हूं। लेकिन हाँ, मुखिया की जब बात आएगी तो रेलूंगा, मैं भी छोड़ूंगा नहीं, जो होगा सो देखा जाएगा। अब फिर से लड़ाई समझ लीजिए त्रिकोणीय हो गई। अब तक तो मतलब मनीष कश्यप, विपिन और राजन मुकुट में हो रहा था, लेकिन अब जितेंद्र दिव्यांग भी इस लड़ाई में है। और हमें लड़ाई ये नहीं लड़नी है, लड़ाई ये लड़नी है कि अगर अपने आप को शिक्षक कहते हैं तो जुतियाना छोड़ दें। कोई किसी टीचर का अपमान होता है, खान सर पे इतना video बना, इतना video बना, इतना video बना कि कभी खान सर बोर्ड पर आके नहीं बताए कि मेरा कोई विरोध कर रहा है, बताए कोई नहीं बताए। तो खान सर को मैं शिक्षक मानता हूँ, गुरु रहमान को मैं शिक्षक मानता हूँ, एस के झा को मैं शिक्षक मानता हूँ, सुपर थर्टी के आनंद कुमार को शिक्षक मानता हूँ, क्योंकि लाखों लोग विरोध किए, लेकिन कभी उंगली नहीं उठाए, अपने ज्ञान का प्रकाश किए और अपने ढंग से किए और जहाँ रहे वहाँ से किए, लेकिन कभी किसी पे उंगली नहीं। वो खुद कहते हैं कि ना समझ लोग ऐसा ही करते हैं, बस काम खत्म। आप जो समझदार इंसान होता है सीधा कहता है कि हाथी चलती रहती है, कुत्ते भौंकते रहते हैं। तो अब एक कुत्ता कहाँ से आ गया? हाथी का कुत्ता बन सकता है क्या? नहीं बन सकता है मित्रों। लेकिन एक आ, कहानी बहुत अजीब हो गई है कि आज जिस तरह से सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है, क्या विपिन मुखिया को ऐसा करना चाहिए कि जिसको चाहे उसको बोर्ड पर लाके शुरू कर दे? या तो आप पत्रकार बन जाइए, नहीं तो मुखिया बन जाइए। शिक्षक आप में शोभा नहीं दे रहा है। मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा और शिक्षक का मैं कभी अपमान नहीं किया हूँ, ना करूँगा, फिर से कह रहा हूँ। तो मित्रों आज के लिए इतना ही, जो होगा गलती क्षमा करिएगा। मैं हूं जितेंद्र और आप देख रहे थे JOSH Express. नमस्कार।